हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Shoe N Dumbbell में हार्दिक स्वागत है। आज मैं आप लोगों का एक डाउट को क्लियर करने जा रहा हूं। जिस बहुत से लड़कों ने मुझे ये सवाल किया था कि क्या हम लोगों को Carbon Plate shoe इस्तेमाल करने में कोई तरह का Injury होगी क्या, Injury होती है क्या? तो मेरे पास अभी, मैं अभी फिलहाल जो Carbon Plated shoe को इस्तेमाल कर रहा हूं उसके हिसाब से मैं आपको बताऊंगा। ये है मेरे पास Saucony का एंडोर्फिन प्रो थ्री, ये है प्यूमा का डेविएट इलीट और ये है एडिडास का टकुमी सेन नाइन। देखिए इसको इस्तेमाल करते हुए ये फट भी गया है। और ये एडिडास एनर्जी रॉड सिस्टम इस्तेमाल करता है और बाकी के ये दो जूते में, में Carbon Plate लगा हुआ है, इसमें भी Carbon Plate है, इसमें भी Carbon Plate है। और इसके अलावा मैं नॉन Carbon Plated shoe भी इस्तेमाल करता हूं, यह है एसिक्स का नूसा ट्राइब फोर्टीन। तो अब मैं आप लोगों को बताता हूं कि आखिर जो ये सवाल है कि क्या एक Carbon Plate shoe को इस्तेमाल करने से Injury होती है क्या, तो सबसे पहले आप ये समझ लो कि Carbon Plate shoe को डिजाइन इस तरह से किया गया है कि ये एक रेस स्पेसिफिक शू होता है जिसमें हम लोग रेस में इसको लेकर के अपना काम करते हैं, रेस में दौड़ने के लिए जाते हैं। तो इसको एग्रेसिव बनाया गया है ताकि आप फास्ट दौड़ सको। और फास्ट जब हम लोग दौड़ते हैं तो हम लोग का दौड़ने का जो तरीका होता है वो फ्रंट फुट से मिड फुट तक होता है, बैक में बिल्कुल भी नहीं होता है। तो एक चीज इसमें और मैं ऐड कर दे रहा हूं कि आपको जब Carbon Plate shoe लेने के लिए जाएंगे तो सबसे पहले आप ये अपना रनिंग करने का तरीका चेक कर लीजिएगा कि आप आगे से और बीच तक में आप दौड़ते हो कि नहीं दौड़ते हो। अगर आपका बैक में आपका लैंडिंग हो रहा है, बैक फुट है, तो आप बिल्कुल भी मत खरीदिएगा, पहला चीज। दूसरा बात कि अगर आपका पेस पांच और पांच से नीचे है तभी आप एक Carbon Plate shoe को लेने के लिए जाइएगा। ये सब चीज मैं एक्स्ट्रा बात बता रहा हूं ताकि आप उस चीज को रिलेट कर पाओगे। तो क्या है कि जब हम लोग का पांच और पांच से पेस नीचे रहता है तो यानी कि हम लोग का स्पीड अच्छा खासा हो जाता है, कम से कम बारह तेरह का रफ्तार में हम लोग दौड़ने लगते हैं। तो जब हम लोग ज्यादा स्पीड में दौड़ते हैं तो ये जो Carbon Plate है ये हम लोग का एक आगे से हम लोग दौड़ने लगते हैं और स्पीड दौड़ने लगते हैं, तो ये प्लेट हम लोग का दबता है और ये हम लोग को आगे पुश करता है, तो इसका हम लोग को मैक्सिमम रिजल्ट मिलता है, तभी ये Carbon Plate shoe सही में काम करेगा, अदरवाइज Carbon Plate shoe लेना एकदम बेकार हो जाएगा। अब मैं आपको बताता हूं कि क्या इस जूते को पहन करके Injury होती है कि नहीं। तो एक बात समझ लीजिए कि Carbon Plate shoe से Injury होती है क्योंकि ये इस जूते को एग्रेसिव बनाया गया है, फास्ट दौड़ने के लिए बनाया गया है। और फास्ट आप सिर्फ जूते के मदद से नहीं दौड़ पाओगे। फास्ट दौड़ने के लिए हम लोगों को जूते के साथ साथ हम लोग का मसल भी स्ट्रांग होना चाहिए। तो जब हम लोग इस तरह का Carbon Plate shoe को पहन करके दौड़ते हैं और हम लोग जब स्पीड भागते हैं तो हम लोग का मसल में बहुत ज्यादा लोड पड़ता है। तो आप ये महसूस करोगे कि आपका काफ मसल में, आपका ग्लूट्स मसल में, आपका हैमस्ट्रिंग मसल में, आपका थाई मसल में बहुत ज्यादा पेन होगा। यहां तक कि बहुत लोगों को कमर के साइड में भी पीछे में पेन होने लगता है, क्योंकि जब हम लोग इतना स्पीड दौड़ते हैं तो हम लोग का मसल जो है वो स्ट्रेच होता है।
तो स्ट्रेच होता है तो अगर आपका मसल स्ट्रांग नहीं है तो आपको Carbon Plate shoe में प्रॉब्लम करेगा। तो सबसे पहले आप अपना मसल को भी स्ट्रांग कीजिए। और मसल आपका एक दिन में, मांसपेशी आपका एक दो दिन में स्ट्रांग नहीं होता है, उसके लिए कम से कम चार महीना, छह महीना, साल भर का समय लग जाएगा मिनिमम। तो अगर आप कम छह महीना साल भर से रनिंग कर रहे हैं तो उसके बाद में Carbon Plate shoe को लीजिए। और अगर आप कम समय में कर रहे हैं तो इस तरह का आपको प्रॉब्लम देखने के लिए जरूर मिलेगा। और देखिए, मैं इतना दिन से दौड़ रहा हूं, फिर भी जब हम, मैं पर्सनली जब अपना रेपिटेशन लगाता हूं, ज्यादा फास्ट भागता हूं, तो उस समय मुझे पेन होने लगता है, क्योंकि शरीर को मेरा रेपिटेशन में जो मैं पेस पे भागता हूं उस, उसका शरीर को आदत नहीं है, मेरे मसल को वो आदत नहीं है, तो पेन होने लगता है। तो आपको यह बात का जरूर ध्यान रखना है कि Carbon Plate shoe सिर्फ लेने से नहीं होगा, आपको मसल को भी बिल्ड करना पड़ेगा, मांसपेशी को मजबूत करना पड़ेगा। और एक बात आपको बता देता हूं साथ में कि Carbon Plate shoe जब हम लोग इस्तेमाल करते हैं तो Carbon Plate shoe को हमेशा आप फ्लैट सरफेस में दौड़िए। इसको फ्लैट सरफेस के लिए ही डिजाइन किया गया है। अगर आप किसी ऐसा जगह में दौड़ते हैं जहां पर आपका सरफेस अनइवन है, मान लीजिए आप ग्राउंड में दौड़ रहे हो, ग्राउंड आपका अनइवन है, उबड़ खाबड़ है, तो ये जूता ठीक से बैठेगा नहीं। और ये Carbon Plate इतना स्टिफ होता है कि वो मुड़ता नहीं है, वो ज्यादा आपको कुशनिंग नहीं मिलेगा। जैसे कि ये मान लीजिए कि ये जूता है, ये ये इसमें अगर आप जाओगे अनइवन सरफेस में तो ये क्या होगा कि ये स्क्वीज कर जाएगा, ये मुड़ जाएगा, आपका पैर को बचा लेगा। पर Carbon Plate shoe में आपका ये मुड़ेगा नहीं, तो आपका पैर में आपका मोच आने का डर है, आपका मांसपेशी खिंचाने का डर है। और अगर रोड में आप दौड़ते हो, रोड में आप दौड़िए एकदम प्लेन सरफेस में, ट्रैक में दौड़िए प्लेन सरफेस में। मैं जिस एरिया में दौड़ता हूं उस एरिया में रोड बहुत जगह में एक दो किलोमीटर में स्ट्रेच बहुत ही अनइवन है, तो मुझे बहुत प्रॉब्लम होता है कि वो जूता उस समय मुझे साफ पता चलता है कि जूता की तरफ से सपोर्ट नहीं मिल रहा है, वो बार बार इधर उधर डिसबैलेंस हो रहा है, तो उसके कारण क्या होता है, Injury होने की बहुत ज्यादा चांस हो जाती है। वो प्रॉब्लम इस जूते पर नहीं होता है। जब मैं इस जूता को पहन के दौड़ता हूं तो वो हल्का फुल्का मुड़ता है जूता भी साथ में, तो समस्या नहीं होती है। पर यह सब जूता मुड़ता ही नहीं है, नहीं मुड़ेगा तो आपको पैर में, में प्रॉब्लम होगा। तो मुझे आशा है कि आपको समझ में आया होगा कि हम लोग को ये Carbon Plate shoe को कब लेना चाहिए। पहला चीज कि आपका फ्रंट फुट लैंडिंग होना चाहिए, पेस कम से कम पांच और पांच से नीचे आ जाना चाहिए, आपका मांसपेशी कम से कम छह महीना साल भर पुराना हो जाना चाहिए ताकि आपका वो उतना मजबूत हो गया हो। और जब इसे इस्तेमाल करेंगे तो फ्लैट सरफेस में दौड़ेंगे तो हम लोग का Injury वगैरह नहीं आएगा। जो मेन सवाल था कि Injury होती है, तो हाँ होती है, तो इस चीज को जरूर ध्यान रखिएगा। आशा करता हूं कि ये इस तरह का वीडियो आपको पसंद आया होगा। जेन्युइन इंफॉर्मेशन मैंने देने का पूरा प्रयास किया, अपना एग्जाम्पल के साथ में देने का प्रयास किया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, घंटी को बजा लीजिए, जैसे मैं इस तरह का कोई और वीडियो लाऊं आपको तुरंत मिल जाए। और किस टॉपिक में आपको वीडियो चाहिए जरूर कमेंट करके बोलिएगा, मैं उसे जल्द से जल्द वीडियो बनाने का प्रयास करूंगा। यहां तक वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।